Hi guys, welcome to our channel. दोस्तों, घर के कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक जिसे कि जान करके आपको बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलने वाली है और बहुत ही ज़्यादा टाइम और पैसे सब कुछ बचेंगे। तो थोड़ी सी ट्रिक्स से हमें कितना कुछ सीखने को मिल जाता है दोस्तों। तो चलिए इसी सिलसिले को जारी रखते हैं। कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स लाई हूँ जिससे कि आपको बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला है और आपको डेली लाइफ में बहुत ही ज़्यादा इसकी यूज पड़ने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले चैनल पर नए हैं तो ज्वाइन कर लीजिएगा और देखते हैं आज की पहली टिप्स। धनिया से रिलेटेड फिर जब भी हम लोग धनिया लाते हैं ना मार्केट से, तो हमें सबसे ज़्यादा परेशानी क्या लगती है, इसे साफ़ करना, क्योंकि ये कुछ इस तरीके से बने हुए थे गुच्छे, हमारे पास तो ऐसे ही मिलते हैं हमारे यहाँ, आपके यहाँ कैसे मिलते हैं ज़रूर बताइएगा। तो आप हमें क्या लगता है सबसे ज़्यादा परेशानी होती है इसे जो है साफ़ करना। तो बहुत ही ईजी से टिप्स एंड ट्रिक्स मैं बता रही हूँ, आप इसे बहुत आराम से कर सकते हो। आपको क्या करना है दोस्तों, अगर आप इसे खोल देंगे ना तो ये कुछ इस तरीके से बिखर जाएगा एंड then जो आप इसे एक एक पेड़ को साफ़ करने में आपको बहुत ही ज़्यादा टाइम लग सकता है। तो आप क्या कीजिए, जब भी आपको इसे साफ़ करना, आप इसकी जो गांठ है बिल्कुल भी खोलिए नहीं। और इस तरीके से गांठ जो होता है बहुत ही अच्छे से सजा के लगे होते हैं, सारे जड़ जो एक बराबर में है, कहीं आगे पीछे नहीं रहता। तो यहाँ पे आप क्या कीजिए, एक बार में ही सारे जो है जड़ को इस तरीके से कट कर लीजिए। ये देखिए, अब जो है इस गांठ को खोल देंगे ना, अब देखिए हमारा धनिया कितने अच्छे से साफ़ हो चुका है, बिल्कुल भी कचरा नहीं बचा। अब आप इस तरीके से खोल खोल के देख लीजिए और देखिएगा कि आपके धनिए बहुत ही अच्छे से साफ़ हो चुके हैं बिल्कुल भी। अब इस तरीके से एक एक जो पीले पत्ते, काले पत्ते जो भी हैं, आप इसे निकालिए। देखिए मिनटों में हो गया ना हमारा काम, कितने आराम से जो हम लोग धनिए को जो आराम से साफ़ कर लिए। तो जब भी आप धनिया साफ़ करें इस तरीके से कट कर लीजिए पूरा एक बार में ही, तो आपका काम बहुत ही ईजी हो जाएगा और फटाफट से हो जाएगा। तो आशा करती हूँ ये टिप्स एंड ट्रिक्स आपको अच्छे लगेंगे दोस्तों, यूजफुल लगेंगे, काम के लगे तो काम के लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो हमारी आज की जो अगली टिप्स है वो है इस तरीके से छोटे पर्स जो होते हैं ज्वेलरी वाले मिलते हैं ना, इसका आप बहुत तरीक़ों से यूज कर सकते हैं। इसे आप फेंकने के बजाय घर में रखे रहिए और इसका यूज आप बड़े आराम से बहुत सारी चीज़ों में कर सकते हो। तो चलिए आज मैं एक और ऐसी ही टिप्स बताती हूँ। इससे पहले बहुत सारे टिप्स मैंने शेयर कर चुके हैं, आज एक और बिल्कुल नया टिप्स मैं शेयर कर रही हूँ इसके साथ। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास ये जो छोटे पर्स है ना, यहाँ पे मैं क्या करूँगी, ये देखिए मैंने ले लिया यहाँ पे सिले डबल साइडेड टेप। अब इसका यूज मैं करूँगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पे मैंने ले लिया है डबल साइडेड टेप और अब क्या करूँगी मैं, इसे जो है इस पर मैं लगा दूँगी। तो टेप जो है अच्छे खासे अमाउंट में लीजिए ताकि अच्छे से ये चिपक जाए। अब देखिए यहाँ पे मैंने इसे चिपका दिया है। अब आप इसका यूज कहाँ कहीं पे भी कर सकते हो। आप इसका यूज गोदरेज में कीजिए, अलमारी में, कबर्ड में, kitchen में, कहीं भी ऐसी जगह जैसे जहाँ की आपको डेली यूज पड़ती हो। तो चलिए अब मैं आपको इसका यूज करके दिखाती हूँ।
तो दोस्तों ये देखिए मैं आ गई हूँ अपने अलमारी में, कबर्ड में, जहाँ पे मैं कपड़े रखती हूँ, कुछ श्रृंगार वगैरह रखती हूँ। तो वहाँ पे मैं जो है इसका यूज करने वाली हूँ। यहाँ पे मैं इसका यूज कर रही हूँ कुछ इस तरीके से। ये देखिए मैं लगा दूँगी इसे यहाँ पे और अच्छे से जो इसे प्रेस कर दीजिए ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। अब देखिए ये हमारा काम कितने आराम से होगा। आप चाहे तो इसमें आप पैसे रख सकते हो या फिर इस तरीके की जो अंगूठियाँ वगैरह होती हैं जो कि कीमती होते हैं, हम लोग जो है रखना इधर उधर कहीं भी रख देते हैं। तो आप क्या कीजिए दोस्तों, आपको जब भी ज़रूरत हो आप इसमें रख दीजिए और आराम से इसकी जो चैन है वो बंद कर सकते हो। एक मिनट, इस तरीके से आप बंद करके रख दीजिए। आपकी जो भी कीमती सामान है इसमें बहुत ही अच्छे से रहेगा और आपको आराम से मिल भी जाएगा। तो है ना ये कमाल का आइडिया, आप लोग ज़रूर ट्राई करना। आप इसका यूज कहीं भी करिए, kitchen में कीजिए। kitchen में भी छोटी छोटी जो हम लोग जो ज्वेलरी जो होते हैं ना, रोज़ खोलते हैं, रोज़ पहनते हैं, इस तरह की छोटी छोटी अंगूठियाँ, तो आप काम करने टाइम रख दीजिए, फिर मन हो तो आप इसे पहन लीजिए। और सबसे अच्छी बात क्या है, इसमें जो है इस तरीके से आप चेन भी लगा के रख सकते हो, इससे कि आपका सामान गिरेगा भी नहीं और घूम भी नहीं होगा। तो है ना ये कमाल के आइडिया। होप करती हूँ टिप्स एंड tricks आपको अच्छे लगेंगे, यूजफुल लगेंगे दोस्तों। तो अच्छे लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों हमारी आज की जो अगली टिप्स है वो है इस तरीके से खाना बनाने से रिलेटेड। फ्रेंड जब भी हम लोग खाना वगैरह कुछ भी खाना बनाते हैं, चावल हो गया, सब्जियां हो गई या दूध गर्म करते हैं, तो क्या होता है इससे जो है हीट निकलती है। आप इसके ऊपर अगर कुछ भी ऐसी चीज़ें रखते हो ना जो कि बहुत ही जल्दी गर्म हो जाएगी, अगर आप इस पर चाहे तो पानी गर्म कर सकते हो। अगर आप खाना बना रहे हो, चावल बना रहे हो, तो उसके ऊपर आप पानी भी गर्म कर सकते हो। कुछ चीज़ें गर्म करनी हो तो वो भी गर्म हो जाता है। जैसे कि देखिए हमारे मसाले जो हैं कभी-कभी क्या होता है रखे रखे जो नरम पड़ जाते हैं, इसमें खाने में बिल्कुल भी स्वाद नहीं रहता है ना। ऐसा होता है ना, रखे रखे जो है नरम पड़ जाते हैं और जब भी हम लोग छेंका वगैरह लगाते हैं तो इसकी अच्छी सी खुशबू नहीं आ पाती है। तो आप इस तरीके से क्या कर सकते हो, बिना धूप दिखाए ही घर में ही खाना बनाते बनाते kitchen में ही जो है आप इस तरीके से अपने सामानों को जो है सुखा सकते हो कुछ इस तरीके से। तो क्या करना है दोस्तों, जब भी अगर आप सब्जियां बना रहे हो, चावल बना रहे हो या दूध गर्म कर रहे हो तो लो को फ्लेम को लो करके रखिए। इस तरीके से ढक्कन लगा दीजिए और ढक्कन के ऊपर आपने अपने सामान को जो है इस तरीके से फैला दीजिए। देखिए कुछ ही देर में जो है ये काफ़ी अच्छे से गर्म हो जाएंगे, सूख जाएंगे अच्छी तरीके से, एकदम कुरकुरे हो जाएंगे। तो आप ऐसा कर सकते हो kitchen में ही, अलग से आपको गैस खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। या फिर जब रोटियां बनी हो जाती है ना तो वो तवा भी बहुत ही ज़्यादा गर्म रहती है, उस टाइम पे भी आप कर सकते हो। आपको अलग से गैस खर्च करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। होप करती हूँ टिप्स एंड tricks आपको अच्छे लगेंगे, यूजफुल लगेंगे दोस्तों, काम के लगे होंगे। तो हमारी आज की जो अगली टिप्स है वो है नॉन स्टिक तवे से रिलेटेड। फ्रेंड बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं ना जिन्हें कि तेल वाला खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है और उन्हें बिल्कुल भी ऑयल फ्री खाना होना चाहिए होता है। बट ये जो तवे होते हैं इस पर भी थोड़ी सी ऑयल ग्रीसिंग के लिए चाहिए ही होता है। तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, अगर आपको बिल्कुल भी ऑयल पसंद नहीं है तो ऑयल के बजाय आप ग्रीसिंग के लिए आप यहाँ पे जो है इस तरीके से जो प्याज होते हैं ना, प्याज को कट करके इस तरीके से आप इसका यूज कर सकते हो ग्रीसिंग के लिए। क्योंकि प्याज जब हम लोग कट कर देते हैं इसमें एक प्रकार का गीलापन निकलता है पानी जैसा, ये हमारे ग्रीसिंग का काम करेगा हमारे तवे को। और आप इस पर कुछ भी डोसा वगैरह, पकौड़ा, जो भी चिल्ला वगैरह पकाएंगे ना, बहुत ही अच्छे से पकेगा, बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं आपके तवे में। तो आप एक बार ट्राई करके देखिएगा ज़रूर। होप करती हूँ टिप्स एंड tricks आपको अच्छे लगेंगे दोस्तों, काम के लगेंगे। तो इस तरीके से जो है आप अपनी ऑयल खाने को जो है ऑयल फ्री बना सकते हो। ये जो प्याज है ऐसे फेंकने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, आप अगली बार जो है अपने खाने में ज़रूर यूज कीजिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। तो दोस्तों आशा करती हूँ ये टिप्स एंड tricks भी आपको अच्छे लगेंगे, यूजफुल लगे होंगे। दोस्तों हमारी आज की जो अगली टिप्स है वो है कुछ इस तरीके से कंघी से रिलेटेड। फ्रेंड्स अक्सर क्या होता है, जब भी हम लोग मार्केट से कंघी ले आते हैं और लाने के बाद पता चलता है दोस्तों कि इसकी धार जो है, ब्रिसल जो है, कांटे जैसे चुभते हमारे बालों में कंघी करने से और बहुत ही ज़्यादा चुभता है, गड़ता है। तो आप क्या कर सकते हैं, अब इसे चेंज तो नहीं कर सकते यूज करने के बाद, तो आप यहाँ पे घर पे ही एक छोटी सी टिप्स एंड tricks कर लेंगे, आपका काम हो जाएगा। आपको क्या करना है दोस्तों, प्रेस को जो है अच्छी तरीके से गर्म कर लेना है। प्रेस जब गर्म हो जाए दोस्तों तब क्या करना है, इसे क्या करना है, आप इस तरीके से जो है गर्म, ये देखिए प्रेस यहाँ पे बहुत अच्छे से गर्म हो चुकी है। अब क्या करना है, यहाँ पे जो इसके दांत जो है, जो जो भी दांत चुभते हैं ना, आपको इस तरीके से थोड़ा सा हल्का हल्का इसे प्रेस करना है। आप रखे मत रहिए, आप इस तरीके से इसे ऐसे ऐसे करेंगे ना तो जहाँ के भी दांत तेज हैं वो सारे दांत जो है सॉफ्ट, मतलब कि ये थोड़े से चुभते हैं ना, वो जो है वो दब जाएंगे पिघलने की वजह से, और हमारा जो है ये कंघी जो है दांत को जो चुभते हैं वो ठीक हो जाएगा। तो ये तरीका आप करके देखिएगा ज़रूर, जब भी आपके साथ कंघी चुभते हैं तो आप ये तरीका अपना के ज़रूर देखिएगा और बताइएगा कि कैसा लगा ये टिप्स एंड tricks. होप करती हूँ टिप्स आपको अच्छे लगेंगे दोस्तों, यूजफुल लगेंगे, काम के लगेंगे, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और हमें ज़रूर बताइएगा।
मुझे उम्मीद है आज के सारे ही टिप्स एंड tricks आपको अच्छे लगेंगे, यूजफुल लगेंगे दोस्तों, काम के लगेंगे। तो फिर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ भी जरूर शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी ऐसी ऐसी टिप्स एंड tricks के बारे में पता चल सके। तो चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखना, थैंक्स फॉर वॉचिंग।